Hello viewers, welcome to my channel. आज मैं आपके साथ एक मैंगो सीज़न की खास रेसिपी शेयर करने वाला हूँ। समर में एक स्पेशल डेजर्ट है और एकदम बेस्ट है, जिसका नाम है मैंगो फिरनी। आपने नॉर्मल फिरनी तो कई बार खाई होगी, पर आप इस तरह की एक बार मैंगो फिरनी ज़रूर ट्राई करना। चलिए शुरू करते हैं। तो इसके लिए हमें कुछ प्री प्रिपरेशन करनी पड़ती है। तो यहाँ पर मैंने पाँच चम्मच जितने चावल को अच्छे से दो बार धोकर पानी में भिगो के रख दिया था करीबन आधे घंटे के लिए। और अब आप देख सकते हो चावल अच्छे से फूल चुके हैं। तो चावल में से मैं पहले ये जो पानी है वो पहले पूरा निकाल देता हूँ। अब छोटा वाला मिक्सर का जार ले, हैंड मिक्सर का, और हमने जो चावल भिगो के रखे थे ये इसमें डाल दे। चावल को आधे घंटे के लिए पानी में भिगोना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि अब हमें उसको ग्राइंड करना होता है। तो चावल है वो मैंने मिक्सर जार में पूरा डाल दिया। अब मिक्सर जार का ढक्कन बंद कर दे और इसे कोर्स पीसे, यानी कि दरदरा पीसे, एकदम फाइन ना पीसे बल्कि कुछ कुछ दाने रहे उस तरह से इसको पीस ले। तो यहाँ पर मैंने चावल को पीस दिया है और अब मैं आपको उसका टेक्सचर दिखाता हूँ। और खीरनी और यानी कि खीर और फिरनी में जो मेन डिफरेंस होता है वो यहीं से ही अलग पड़ती है, क्योंकि जो खीर है उसमें हम वो पूरा चावल डाल देते हैं, पर हम फिरनी में चावल को भिगोकर मिक्सर में इस तरह के देखिए दरदरा पीस कर फिर डालते हैं। और हमें एकदम फाइन भी नहीं करना है, ये भी ध्यान रखना है। तो यहाँ पर मैंने चावल को दरदरा पीस लिया है, तो उसको मैं पहले अलग बाउल में निकाल लेता हूँ। चावल यहाँ पे हमारे पीस चुके हैं और साथ ही में आपको mango pulp भी तैयार करना है। तो यहाँ पर मैंने दो मीडियम साइज़ आम को चॉप करके उसको मिक्सर में चला के उसका पल्प बना लिया था। तो हमारी प्री प्रिपरेशन तैयार हो चुकी है। चलिए अब फिरनी बनाते हैं। तो उसके लिए एक पैन में 500 ml जितना फुल फैट दूध ले और उसे गैस पर गर्म करने के लिए रख दे। और डायरेक्ट दूध में ही हमने जो चावल पीस के रखे हैं वो भी इसमें डाल दे। हम स्टार्टिंग से ही चावल दूध में मिला देते हैं, क्योंकि उसका रीज़न है कि दूध जैसे जैसे बॉईल होता जाएगा वैसे वैसे हमारे चावल है वो पूरे दूध में ही कुक हो जाएंगे। तो इससे जो फिरनी का टेस्ट है वो बहुत ही ज़्यादा इन्हांस हो जाता है। अगर आप अलग से पानी में बॉईल करके फिर इसमें चावल डालोगे तो उसका टेस्ट अच्छा नहीं अच्छा नहीं आता है। तो हमें दूध के साथ ही जो हमने ग्राइंड करके हुए चावल थे वो इसमें डाल देना है। गैस की फ्लेम को मीडियम रखना है। स्पेचुला है वो लगातार इस तरह से चलाते रहना है और हमें जब तक चावल है वो अच्छे से कुक ना हो जाए, हमारा हमारा मिश्रण थिक ना हो जाए, तब तक इसको पकाना है।
फिरनी को कुक होते हुए करीबन तीन से चार मिनट हो चुके हैं। अब आप देख सकते हो दूध में उबाल आना स्टार्ट हो चुका है और जैसे जैसे हम किनारे पर ये मलाई जमती जाती है वो भी इसमें डालते जाएंगे। इससे भी फिरनी का टेस्ट बहुत ही बढ़िया आता है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि थोड़ा थोड़ा चावल है वो कुक होना स्टार्ट हो चुका है, पर अभी ये परफेक्ट कुक नहीं हुआ है। तो हमें सेम प्रोसेस से इसको करीबन सात से आठ मिनट तक और कुक करना है। अब यहाँ पर आप देख सकते हो कि हमारे चावल है ऑलमोस्ट कुक हो चुके हैं, दूध भी काफ़ी हद तक रिड्यूस हो चुका है। तो अब इसमें हम पहले चीनी डाल देते हैं। यहाँ पर मैं तीन चम्मच जितनी चीनी डाल रहा हूँ और यहाँ पर आप नोट करेंगे मैं यहाँ पर चीनी है वो कम डाल रहा हूँ, क्योंकि बाद में हम इसमें mango pulp भी डालेंगे। अगर अभी से ही ज़्यादा चीनी डालेंगे तो हमारी फिरनी है वो ओवर स्वीट हो जाएगी, खाने में बहुत ही अच्छी नहीं लगेगी। तो आप इस इस हिसाब से चीनी डालिए और अब इसको सिर्फ और सिर्फ करीबन दो से तीन मिनट तक ही पकाइए और गैस की फ्लेम को अब हाई कर दें। तो यहाँ पर आप देखिए हमारे जो फिरनी का मिक्सचर है वो ऑलमोस्ट कुक हो चुका है। मैंने यहाँ पर चावल भी चावल को भी चेक कर लिया था तो अच्छे से सॉफ्ट हो चुके हैं, यानी कि पक गया है। और दूध भी है वो हमारा काफ़ी हद तक, हमने जो 500 ml जितना लिया था तो करीबन 50 परसेंटेज तो वो कुक हो ही चुका है। तो अब गैस की फ्लेम को बंद कर देते हैं और यहाँ पर फिरनी के मिक्सचर को मैं एक अलग बाउल में ट्रांसफ़र कर लेता हूँ। और अभी आप नोटिस करेंगे तो हमारी ये जो फिरनी का मिक्सचर है वो बहुत ही ज़्यादा गर्म है। ये देखिए इसमें से कितना धुआं निकल रहा है। तो हमें इसको रूम टेम्परेचर पर करीबन एक घंटे के लिए उसको ऐसे ही छोड़ देना है। यहाँ पर आपको बहुत ही ज़्यादा सावधानी रखनी है, इसमें आप डायरेक्ट mango pulp नहीं डाल सकते, उसको एक घंटे के लिए ऐसे ही छोड़ दे। फिरनी वाले मिक्सचर को मैंने एक घंटे के लिए रूम टेम्परेचर पर तक छोड़ दिया था और अब मैं आपको दिखाता हूँ। तो ये देखिए फिरनी का मिक्सचर है वो काफ़ी हद तक गाढ़ा हो चुका है और फिरनी की यही एक निशानी है कि उसका जो मिक्सचर है वो एकदम गाढ़ा होना चाहिए। अब ये एकदम ठंडा हो चुका है। तो हमने जो पहले mango pulp बना के रखा था, दो मीडियम साइज़ का मैंने यहाँ पे mango pulp बनाया है, वो इसमें डाल देते हैं। मैंगो फिरनी बनाते वक्त यही एक बात का ध्यान रखना है कि फिरनी का मिक्सचर हल्का सा भी अगर गर्म रह गया और आपने mango pulp डाल दिया तो दूध पूरा बिगड़ जाएगा। और फिर यहाँ पर मैं जायफल है, इसका थोड़ा छोटा सा टुकड़ा है, वो भी इसको थोड़ा सा ग्राइंड करके डालता हूँ, क्योंकि मैंगो के साथ जायफल का फ्लेवर है, वो कॉम्बिनेशन है, वो एवरग्रीन है, तो जायफल आप ज़रूर डालिए और ये डाइजेशन में भी हेल्प करता है।
Mango pulp और जायफल का पाउडर मैंने डाल दिया। इसको अच्छे के साथ अच्छे से फिरनी वाले मिक्सचर में मिक्स कर दीजिए। और जैसे जैसे आप मिक्स करते जाओगे तो अब आप देखिए इसका कलर है वो कितना बढ़िया आ चुका है। ये देखिए, नॉर्मल फिरनी के बदले ये फिरनी आप एक बार ज़रूर से ज़रूर ट्राई करना और आपको ये दिखने में ये देखिए कितनी डिलीशियस लग रही है। तो बस हमारी delicious mango phirni बनके एकदम तैयार है। इसको पूरा चिल्ड कर ले। तो फिरनी को मैंने सात से आठ घंटे तक फ्रिज में रखकर पूरा चिल कर लिया था, एकदम ठंडी हो चुकी है। तो चलिए अब इसको सर्विंग बाउल में सर्व करते हैं। मैंगो फिरनी आप अगर फ्रिज में रखकर फिर सर्व करते हो तो ही इसका स्वाद बहुत ही बढ़िया आता है। तो मैंगो फिरनी को एक बाउल में सर्व कर दे और फिर इसके ऊपर मैं थोड़ी सी पिस्ता की कतरन डाल देता हूँ और इससे गार्निश करता हूँ। आप कुछ केरी के पीसेस भी चॉप करके ऊपर से गार्निशिंग के लिए यूज़ कर सकते हो। तो बस आज आपने देखा मैंने आपके साथ मैंगो सीज़न की एकदम खास रेसिपी delicious mango phirni कैसे बनाते हैं वो सिखाया। तो अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई हो तो औरों के साथ शेयर करिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिए। आज के लिए बस इतना ही। ऐसे नई नई रेसिपी मैं आपके साथ और शेयर करता रहूँगा। धन्यवाद।